नमस्का दूस्तों एक बार फिरिस्याप का हमारी चैनल स्वागत है आज हम बात करेंगे कि मुखा बिगड़ा स्वाथ के लिए उपचार आए जानते हैं नीबू को काट कर उसकी एक फांक में दो चुटकी काला नमक एवं काली में पीसी हुई पूर लें फिर धीमी धीमी आँच याद तवे पर रखकर गर्म कर लें इसकी चूसने से मुख की कड़वा हट दूर होकर मुखा बिगड़ा स्वाथ ठीक होता है पेट की गड़वड़ी वा बदजमी की सिकायट मिटती है और भूख खुलकर लगती है मुख का स्वाथ खराब होने पर मुख सुद्धी के लिए और किटारू रहत करने के लिए एक लौंग को मुख में रखकर चूसना चाहिए चाय पीने के बाद मुख का बिगड़ा स्वाथ इससे सही हो जाता है केवल दो काली में इस मुह में रख कर चमाने से मुह का स्वार्ट ठीक हो जाता है और जी नहीं मिचलाता है वो चारे स्पस्ट और अकला हार्ट की सिकायत कम हो जाती है उम्मीद है दोस्तों चानकरी पसंद आएगी जादी आप मारे वीडियो को यूट्यूब पर देगा है चैनल सब्सक्राब करें वीडियो को आप फेस्बूप पर देगा है पिसको लाइक किजिए धन्यमाद आपका दोस्तों